Hello students, welcome to class. आज की क्लास में हम लोग जानेंगे class 11 chapter 2 unit and measurement से अपने आगे के टॉपिक्स, जिसमें आज की क्लास में हम लोग कवर करेंगे अपना parallax, parallax method और एंगल। ये किसके अंदर आता है? अपना measurement of large distances. अगर आप एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं तो आपको हेडिंग मिलेगी measurement in large distances, जिसके अंदर हम लोग जानेंगे parallax method और साथ ही साथ उसको समझने के लिए, क्योंकि उसके अंदर रहेंगे कैलकुलेशंस और कैलकुलेशंस को समझने के लिए हमको जानना पड़ेगा Conversion को। तो इस क्लास में हम लोग Conversion को भी जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो चलिए आज का Topic स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि Parallax क्या है, Parallax किसके अंदर आ रहा है। ये आप लोग जान रहे हैं कि जो हमारी एनसीईआरटी की जो हेडिंग दे रखी है measurement in large distances, इसके अंदर हमारा Parallax आता है। Parallax क्यों आता है, क्या है, किस लिए इसका यूज किया जाता है, ये सारी बात हम लोग करने वाले हैं। तो अगर इसके पहले के जो टॉपिक्स हैं अगर आप वो कवर करना चाहते हैं, अगर आप वो नहीं देखे हुए हैं, आप वो पढ़ना चाहते हैं, तो उसके जो वीडियो के लिंक हैं वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाएंगे, वहाँ से आप जा करके देख सकते हैं। तो आइए हम लोग लौटते हैं अपने Topic पे, Parallax की बात करते हैं। Parallax है क्या? जैसे फॉर एग्जाम्पल से समझते हैं कि जैसे एक मान लीजिए कि आपने पेन लिया या फिर आप कोई भी कोई भी ऑब्जेक्ट अगर आप लेते हैं, ऐसे अपने सामने रखते हैं और फिर उसके बाद इसको लेफ्ट आई से आप देखते हैं तो इसकी एक पोजीशन आप नोट कर लेते हैं कि इस पोजीशन पर ये ऑब्जेक्ट हमको शो हो रहा है। फिर उसके बाद अपनी लेफ्ट आई को क्लोज करके जब राइट I से देखते हैं तब उस टाइम क्या होता है, वो पोजीशन जो आपने नोट की थी इससे पहले वो हो चुकी होती है चेंज। तो यही क्या होता है, हमारा Parallax होता है, यानी कि अपेरेंट शिफ्ट होता है फ्रॉम वन ऑब्जेक्ट के दूसरे ऑब्जेक्ट के। मतलब कोई एक ऑब्जेक्ट है, जैसे ये ऑब्जेक्ट था, इस दूसरे ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्टिवली जो अपेरेंट शिफ्ट हुआ आपका ऑब्जेक्ट, वो क्या है, हमारा Parallax कहलाता है। अब इसमें क्या है कि अब इसमें आप देख रहे हैं कि एंगल का चेंज हुआ है। जैसे एक ऑब्जेक्ट पहले यहाँ पे था, यहाँ से यहाँ पर आ गया। अब जो एंगल चेंज हुआ इसमें क्या होता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, Parallax एंगल कहते हैं। अब इसको यूज़ क्यों किया जा रहा है, इसकी बात हम लोग कर लेते हैं। Parallax को यूज़ क्यों किया जा रहा है, क्योंकि ये हम लोग यूज़ करते हैं large distances को मेज़र करने के लिए। अब large distances को मेज़र करने के लिए तो हमारे पास एक ऑप्शन था मीटर का, तो इसका यूज़ क्यों किया जाए, अब ये भी एक सवाल होता है। तो मीटर की एक लिमिट होती है, क्योंकि जो मीटर की जो लिमिट है वो कुछ ही तक है, यानी कि हम लोग उसको डबल ट्रिपल या फिर चार गुना पाँच गुना करके मेज़र कर सकते हैं। पर जब हम लोग Parallax की बात करते हैं तो यहाँ पर जो large distances हैं, जैसे कि यहाँ से मून तक की दूरी, यहाँ से सन तक की दूरी, या कोई भी डिफरेंट स्टार जो भी आप अपने देख सकते हैं किसी भी तरीके से, तो वहाँ तक की जो दूरी मेज़र करनी होती है या फिर जो साइंटिस्ट मेज़र करते हैं, यहाँ पर किसका यूज़ होता है, Parallax का यूज़ होता है। I think आप समझ गए होंगे कि Parallax क्या चीज़ है। सेम इसमें क्या है, सिर्फ हम लोग को डिस्टेंस मेज़र करने के लिए यूज़ किया जाता है। और एक चीज़ है इसमें यूज़ किया जाता है कि एंगुलर डायमीटर, एक वर्ड और आता है एंगुलर डायमीटर क्या होता है, इसको भी हम लोग अभी आगे जानेंगे। दो कारणों की वजह से हम लोग Parallax को यूज़ करते हैं। पहला कि हम लोग डिस्टेंस को मेज़र करते हैं पॉइंट ए से पॉइंट बी तक। अब पॉइंट ए में ये हो सकता है कि आप हो सकते हैं और पॉइंट बी में कोई भी स्टार हो सकता है, या फिर पॉइंट बी में आप हो सकते हैं और ए में स्टार हो सकता है। ठीक है, ये चीज़ आप समझ गए कि दो चीज़ों के लिए हम लोग पैरेलैक्स को यूज़ करते हैं। अब इसमें क्या यूज़ हो रहा है, एक डिस्टेंस हो गया मेजर करना और दूसरा हो गया एंगुलर डायमीटर। अब इसको भी आगे समझते हैं। अब जैसे लेट सपोज ये मान लीजिए कि यहाँ पर क्या है, कोई भी स्टार है या फिर मून है, ठीक है, और यहाँ पर आप, ये आपकी अर्थ है, ठीक है, ये आपकी अर्थ है। आप अर्थ के एक एक्सिस पे पॉइंट ए से आप मून को देख रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर आपने मून को देखा और फिर इसके बाद आपने पॉइंट बी एक्सिस से मून को देखा, तो इसमें क्या हो गया, दो एंगल बनता है, इस तरीके से बन रहा है। अब इसके पीछे का कारण क्यों, क्यों हम लोग इस तरीके से देख रहे हैं, जैसे इसको और अच्छे से समझने के लिए, जैसे आप ट्रेन से या फिर बस से जब सफ़र कर रहे होते हैं और आपके साइड से कोई भी पेड़ निकल जाता है तो आप क्या करते हैं, ऐसे उसको देखते हैं, उसका एंगल चेंज होता है काफ़ी ज़्यादा क्योंकि वो आपके पास होता है। और अगर जब बात होती है दूर की, जैसे कोई भी माउंटेन हुआ या फिर कोई भी रिवर हुई या फिर मून ही हुआ, जब आप बस से या फिर ट्रेन से ट्रैवल करते हुए देखते हैं तो उस टाइम वो क्या लगता है कि वो आपके साथ साथ चल रहा है, पर ऐसा तो हो नहीं रहा, वो बहुत दूर है। तो उसमें जो एंगल का जो है वो बहुत माइन्यूट माइन्यूट चेंजेस हो रहे हैं एंगल के, ठीक है। तो जब आप अपनी बड़ी डिस्टेंस को कवर करें, यानी कि जब पॉइंट ए से पॉइंट बी, यानी कि एक एक्सिस से दूसरे एक्सिस तक जाएंगे, तब ये आपको बड़ा सा गैप उसमें देखने को मिलेगा। और इसके बाद एक ऑप्शन और होता है कि जैसे अब, अब ये तो मून के केस में हो गया, क्यों? क्योंकि मून के केस में ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि हम लोग पॉइंट ए से पॉइंट बी तक गए तो हमको मिल सकता है ऑप्शन। पर अगर यही केस आता है अगर सन का, तो सन क्या है, अर्थ से काफ़ी बड़ा है, आप अच्छी तरीके से जानते हैं, तो उसके सामने भी वही सेम वाला हाल होगा कि बड़ा सा पहाड़ है और सामने से ट्रेन जा रही है या बस जा रही है, तो उसमें माइन्यूट चेंजेस आ रहे हैं, कुछ पता नहीं चल पा रहा है, हम लोग डिस्टेंस वहाँ से मेजर नहीं कर पाएंगे। तो उसके लिए क्या होता है कि उसके लिए वेट किया जाता है सिक्स मंथ का। जब अर्थ एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, जब सिर्फ सिक्स मंथ में वो क्या करती है, रिवोल्यूशन करती है, तो वो पॉइंट ए से पॉइंट बी तक यानी कि आधा कवर कर चुकी है, तब वहां से इस तरीके से एंगल बनाया जाता है, यहाँ से डिस्टेंस मेजर किया जाता है, तब हम लोग को ये डिस्टेंस पता चलती है। अब इसमें हम लोग मेजर क्या करते हैं, इसमें हम लोग मेजर करते हैं दो चीज़ें। पहला कि यहाँ पर ये जो एंगल का फॉर्मेशन हो रहा है इसको हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं, थीटा से, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ये हमारा पैरेलैक्स एंगल का नाम कहलाता है। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इसके बाद दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ है ये डिस्टेंस, क्योंकि हमको क्या जानना है, हमको यहाँ से यहाँ तक की दूरी जाननी है, तो इसके लिए एक लाइन यहाँ से हम लोग खींच लेते हैं और यहाँ से, क्योंकि हमको अर्थ से मेजर करना है, तो यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है, जो डिस्टेंस है, इसको हम लोग को क्या करना है, मेजर करना है। इसको हम लोग कैपिटल डी से डिनोट करते हैं। ठीक है, और फिर इसके बाद ये जो है हमारी जो, जो लाइन गई है, इस लाइन को, ये अप्रॉक्सीमेट लाइन है, ये एग्जैक्ट लाइन नहीं है, क्योंकि ये क्या बनाता है, एक आर्क बनाता है। आर्क को धीरे धीरे कम करते करते आप ये मान सकते हैं कि अप्रॉक्सीमेट ये लाइन है, यहाँ से हमको क्या करना है, मेजर करना है। और इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं बेसिस। इसको हम लोग क्या कहते हैं, बेसिस, जिसको आप स्मॉल बी से इसमें डिनोट करेंगे।
ठीक है। अब इसके लिए फॉर्मूला होता है। अब इसमें एक फॉर्मूला यूज होता है जिसके बेसिस पे हम लोग क्या करते हैं, इस डिस्टेंस को मेजर करते हैं। जैसे कि इसका फॉर्मूला क्या है, इसका फॉर्मूला वर्क करता है कि theta is equal to B by D पर। अब ये बी क्या है आप जान रहे हैं और डी क्या है आप जान रहे हैं। ये हमारा डिस्टेंस है, ये हमारा डिस्टेंस है, ये हो गया हमारा डिस्टेंस कहाँ से, अर्थ से मून तक की दूरी या फिर अर्थ से किसी भी प्लेनेट कोई भी स्टार तक की दूरी। और ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया हमारा पैरेलैक्स, पैरेलैक्स एंगल, ठीक है, ये चीज़ है। अब ये है कि अब जैसे आप जान रहे हैं कि आपको कुछ भी निकालना हुआ, जैसे अगर आपको पूछ ले डिस्टेंस, तो आप यहाँ पे डिस्टेंस इज इक्वल टू रख सकते हैं कि बी बाई थीटा। अगर आपको बी पूछ लिया तो आप लिख सकते हैं क्या कि थीटा इंटू डी। इस तरीके से आप कर सकते हैं, जिस, जिसकी भी ज़रूरत रहेगी आप इसी फॉर्मूले से उसको यूज़ कर सकते हैं। अब दूसरी चीज़ क्या आती है, दूसरी चीज़ आती है कि theta is very very less. क्या है आपका जो थीटा यानी कि जो पैरेलैक्स एंगल है वो बहुत ही ज़्यादा लेस है किससे, आपके डिस्टेंस से। या फिर आप ये कह सकते हैं, जैसे आप, अ, ये कहना चाहें क्यों ऐसा क्यों हो रहा है कि theta is very less, less than D. क्यों? क्योंकि जो थीटा का जो एंगल है वो काफ़ी कम है, यानी कि ये जब भी आप देखेंगे, जब भी आप गौर करेंगे जो थीटा का रहेगा वो काफ़ी छोटा रहेगा, यानी कि जो थीटा का जो एंगल साइज रहेगा वो काफ़ी छोटा आने वाला है डिस्टेंस के कंपैरिजन में। अब इसका कारण क्यों है, क्योंकि ये जो बेसिस है ये बेसिस भी कम है, क्योंकि बेसिस भी कम है किससे, आपके डी से। सबसे ज़्यादा जो वैल्यू रहने वाली है वो आपकी किसके रहने वाली है, डिस्टेंस की। हमेशा ज़्यादा वैल्यू किसकी आएगी आपके, हमेशा डिस्टेंस की रहने वाली है। तो ये हो गया आपका फॉर्मूला और ये हो गया आपका ग्राफ, जिस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं कि किस तरीके से प्लेनेट की बात हो रही है। अब हम लोग बात कर लेते हैं कि एंगुलर डायमीटर की। एंगुलर डायमीटर क्या होता है। जैसे लेट सपोज आपने कोई भी चीज़ देखा, जैसे आपने यहाँ से देखा कि ये माउंटेन था, अब यहाँ से आप देख रहे हैं, ठीक है, तो ये जो आपका व्यूइंग एंगल हो रहा है इस तरीके से माउंटेन को देखने का, तो ये जो चीज़ आ रही है, ये जो चीज़ आ रही है, इसको मैं और क्लियर कर देता हूँ कि इस तरीके से ये जो है आप किसी भी माउंटेन को देख रहे हैं और ये जो आपका एंगल बन रहा है, इसी एंगल को हम लोग क्या कहते हैं, एंगुलर, एंगुलर डायमीटर, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, एंगुलर डायमीटर। यहाँ इसकी बात हो गई, ठीक है। और इसके बाद हम लोग देखते हैं कि आगे क्या रहने वाला है, एंगुलर डायमीटर का क्या फॉर्मूला रहता है। तो एंगुलर डायमीटर के फॉर्मूला में क्या चेंज होता है, जैसे यहाँ पे बात हम लोग कर रहे थे थीटा की, तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ चेंज हो जाएगा हमारा अल्फा। यहाँ पर क्या हो जाएगा, alpha is equal to B by D. B आपका सेम वही बेसिस रहने वाला है और डी आपका क्या रहने वाला है, डिस्टेंस रहने वाली है, ये जो है। और ये क्या रहेगा आपका, एंगुलर डायमीटर, जो कि आप इसको क्या करेंगे, मेजर। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि इसका क्या होगा यूनिट, क्योंकि कोई भी वैल्यू आप लोग यूज़ कर रहे हैं तो उसमें यूनिट मेन होता है, क्योंकि जब भी कोई अभी आप numerical करेंगे तो उसकी बात आती है यूनिट की, कि एट द एंड यूनिट क्या आएगा, क्योंकि यूनिट के बेसिस पे भी आप लोगों को मार्क्स मिलता है। तो अब जैसे यहाँ पर सारी बात तो आप जान रहे हैं कि यहाँ पे डिस्टेंस मेज़र किया जा रहा है, यहाँ पे भी डिस्टेंस है, तो इसका भी मतलब मीटर में होगा, इसका भी मतलब मीटर में ही होगा, दोनों की लेंथ क्या की जाएगी, मीटर में मेज़र की जाएगी, ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि जब आप इसको देखेंगे कि अगर आप मीटर रखते हैं, दोनों की लेंथ वाइज अगर देखा जाए तो ये मीटर अपॉन मीटर क्या हो जाएगा, कट हो जाएगा और सिर्फ बचेगा वन। तो इसका मतलब ये है कि यूनिट वन रख दी जाए, ऐसा तो हो नहीं सकता। जो वन है वो क्या है, numerical वैल्यू है। तो यूनिट रखना बहुत ज़रूरी है इसको समझने के लिए कि किस चीज़ की हम लोग बात कर रहे हैं, क्योंकि यूनिट से ही वो चीज़ डिटरमाइन हो पाएगी कि कौन सी चीज़ वो है, किस स्पेसिफिक, अ, चीज़ की बात इसमें की जा रही है। तो साइंटिस्ट ने काफ़ी सोचा समझा कि इसको यूनिट देना बहुत ज़रूरी है, बिना यूनिट लेस ये चीज़ नहीं समझ में आने वाली कि क्या रहने वाला है। तो इसकी जो यूनिट रखी गई वो रखी गई रेडियन। इसकी यूनिट क्या रखी गई, रेडियन रखी गई, यानी कि इसको मेज़र किस में करना होगा, रेडियन में। अब क्या होता है कि जब आप क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, जब आप इसके parallax method के, पैरेलैक्स एंगल के या फिर पैरेलैक्स से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आप सॉल्व करते हैं, तो उसमें जो थीटा की वैल्यू होती है, ये थीटा की वैल्यू दी होती है कई बार मिनट्स में, कई बार डिग्रीज में, कई बार सेकेंड्स में। तो उसको क्या करना पड़ता है हमको, हम लोगों को कन्वर्ट करना पड़ता है। कन्वर्ट क्यों करना पड़ता है, क्योंकि चाहिए आंसर हमको रेडियन में। रेडियन में चाहने के लिए अगर आप इस पे और डिटेल में जाना चाहते हैं क्यों यूनिट ऐसा, क्यों कैसा, इस पे पूरा डेरिवेशन, तो अगर आप कमेंट करेंगे तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। पर सिंपल मोटे-मोटे तौर पे क्या है इसमें कि रेडियन पे हमको चाहिए होता है, मीटर मीटर नहीं रख सकते क्योंकि उसकी वैल्यू क्या हो जा रही है, numerical आ जा रही है, और हमको क्या चाहिए, कोई भी यूनिट। क्लियर ये बात? अगर आपको कोई डाउट हो रहा हो यूनिट के रिगार्डिंग तो। अब हम लोग बात करते हैं आगे, तो रेडियन में हम लोगों को क्या करना पड़ता है, कन्वर्ट करना पड़ता है, क्योंकि इसका आंसर किस में चाहिए, यूनिट चाहिए रेडियन में। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, कुछ Conversion को जानते हैं, कुछ Conversion को जानते हैं जहां से हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं सारी को, मतलब अगर वो मिनट में है या फिर सेकंड में है या फिर अगर वो डिग्री में है तो उसको हम लोग कन्वर्ट करके किस में लेकर के आते हैं, रेडियन में। अच्छा, तो जैसे हमने जाना रेडियन के बारे में, जैसे इस यूनिट के बारे में हमने जाना, तो इसके पहले के चैप्टर में जैसे आप पढ़ते आए थे कि एक बेस फंडामेंटल यूनिट थी, डिराइव्ड यूनिट थी, जिसमें आप लोग क्या क्या जाने कि आपने जाना मीटर, किलोमीटर, ग्राम, किलोग्राम, ये सब जाना, पर उसमें रेडियन की बात नहीं की गई थी। तो क्या आप जानते हैं कि रेडियन किसके अंतर्गत आता है? अगर आप नहीं जान रहे हैं तो कोई बात नहीं, मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप जानते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। तो जो रेडियन है ये आता है Supplementary यूनिट्स के अंदर। Supplementary यूनिट्स के अंदर भी दो सेक्शन है। पहला सेक्शन है आपका प्लेन एंगल्स का, दूसरा सेक्शन है आपका सॉलिड एंगल्स का। अब प्लेन एंगल के जो अंदर आता है वो आपका आता है रेडियन, ठीक है। यहाँ से आप जान गए कि रेडियन कहाँ से आ रहा है, आपका Supplementary एंगल से आ रहा है। अब सॉलिड एंगल के अंदर क्या आ रहा है ये सवाल होता है, तो सॉलिड एंगल के अंदर आपका आ रहा है स्टेरेडियन। अब ठीक है, अब इसके बाद अगर हम लोग बात करें कि इसको शॉर्ट फॉर्म में कैसे लिखा जाता है, क्योंकि दोनों एंगल है, क्योंकि हम लोग जब भी लिखते आते हैं यूनिट्स को, मीटर है तो पूरा मीटर में तो लिखते नहीं, एम से डिनोट करते हैं, किलोमीटर है तो पूरा किलोमीटर लिखते नहीं, के के जी से डिनोट करते हैं या फिर के एम से डिनोट करते हैं अगर किलोग्राम की बात रही तो। तो वैसे ही अगर हम लोग रेडियन की बात करते हैं तो जो हमारा रेडियन है तो इसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं, इसको हम लोग डिनोट करते हैं आर ए डी से, यानी कि तीन वर्ड में ये चीज़ रहती है, आर ए डी डॉट से हम लोग इसको क्या डिनोट करते हैं कि रेडियन है। अब इसके बाद बात आती है कि जो सॉलिड एंगल के अंदर था हमारा स्टेरेडियन। अब स्टेरेडियन की जब हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है, स्टेरेडियन इससे भी बड़ा है। तो स्टेरेडियन में क्या होता है कि स्टेरेडियन में इसको हम लोग डिनोट करते हैं, ये सही से चल नहीं रहा है मार्कर, स्टेरेडियन को हम लोग सिर्फ डिनोट करते हैं एस आर से, ठीक है। एस आर डॉट से आप इसको क्या डिनोट कर सकते हैं कि स्टेरेडियन की बात यहाँ पर हो जा रही है, या फिर ये जो यूनिट हम लोग बता रहे हैं किसी भी स्पेसिफिक वैल्यू के लिए वो किसके लिए है, रेडियन के लिए है और स्टेरेडियन के लिए है। आई थिंक आप ये दोनों चीज़ों को अच्छे से समझ गए होंगे। तो हम लोग आगे की बात करते हैं। आगे हम लोग जानते हैं, तो इसमें एक बात और आप जान लीजिए कि पैरेलैक्स एंगल में दो चीज़ें और आती हैं, जैसे कि ये जो आपका पैरेलैक्स एंगल है इसको मेज़र करने, यानी कि इसमें जो डिस्टेंस हम लोग मेज़र करते हैं वो उसकी एक लिमिट है। वो कि-, कितनी लिमिट है कि 100 लाइट ईयर्स के। जैसे इसमें दो चीज़ें आपको ज़्यादा सुनने को मिलेंगी, एक है लाइट ईयर और दूसरा है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। तो जो पैरेलैक्स एंगल है इसकी जो लिमिट है वो क्या है, 100 लाइट ईयर्स तक की, यानी 100 लाइट ईयर्स तक की जो डिस्टेंस है यहीं तक हम लोग इसको मेज़र कर सकते हैं। क्योंकि ये सवाल उठ सकता है कि क्या हम लोग इन्फिनिट, इन्फिनिटी तक मेज़र कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। इसके बाद की जो डिस्टेंस है, इसके जो बाद की डिस्टेंस है ये हम लोग क्लास ट्वेल्थ में जानेंगे, स्पेक्ट्रम के रिगार्डिंग वहाँ पे सारी बातें होंगी, तो वहाँ पर वो चीज़ हम लोग जानेंगे कि उसके बाद की क्या डिस्टेंस रहती है। तो यानी कि आपको कहाँ तक जाना है, सिर्फ 100 लाइट ईयर्स तक हम लोग इसका यूज़ करने वाले हैं। और दूसरी चीज़ क्या है कि ये जो हमारा जो पैरेलैक्स है इसमें ये क्या है, डायमेंशन लेस है। डायमेंशन लेस क्या चीज़ है, इसको भी हम लोग इसी क्लास में आगे हम लोग जानेंगे कि आगे आने वाले टॉपिक्स में आप डायमेंशंस की जब हम लोग बात करेंगे तो वहाँ पर जाने में कैसे ये डायमेंशन लेस हो रहा है, क्योंकि आप जान रहे हैं कि इसमें जो मीटर यूज़ हो रहा था वो क्या हो रहा था, फुल्ली डिवाइड हो जा रहा था एक दूसरे से, तो डायमेंशन वहाँ पे आपका कनेक्ट होगा, क्योंकि वहाँ पर ज़रूरत होती है कि कोई भी, अ, लेंथ है, मास है या किलोग्राम है, इस तरीके की जो सारी चीज़ें हैं वो हम लोग वहाँ पर जानेंगे। तो ये दो चीज़ें और हो गई जिसको हम लोग इसमें इंक्लूड करते हैं। अब इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि Conversion में, तो Conversion में क्या-क्या आता है इसको हम लोग जान लेते हैं कि Conversion में सबसे पहले बात होती है कि हम लोग एंगल की बात कर लेते हैं, क्योंकि वो क्या है हमारा थीटा है, वो एंगल बता रहा है। तो जैसे 360 डिग्री है अगर, 360 डिग्री है तो इसमें क्या होता है, 360 डिग्री में 2 पाई रेडियन होता है, 2 पाई रेडियन है कि 360 डिग्री की बात अगर हो रही है तो 2 पाई रेडियन की बात हो रही है। अगर 180 डिग्री की बात हो रही है, अगर 180 डिग्री की बात हो रही है, जाहिर सी बात है इसका क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा, तो सिर्फ क्या बचेगा हमारे पास, पाई रेडियन। ये क्या हो गया हमारा 180 डिग्री के लिए हो गया। अब इसके बाद क्या बात होती है कि अगर हम लोग बात करते हैं 1 डिग्री के लिए, अगर 1 डिग्री वहाँ पर बात हो रही है तो यहाँ पर हम लोग क्या यूज़ करते हैं, पाई बाई 180 कर सकते हैं इसको, आप लोग चाहें तो पाई बाई 180 कर सकते हैं। तो इसकी वैल्यू क्या निकल के आती है, इसकी वैल्यू निकल के आती है कि 1.745 इंटू टेन की पावर माइनस टू रेडियन ये आती है। आप चाहें तो जैसे डिपेंड करता है ना कई बार क्वेश्चन की क्या आपको यूज़ करना है, इससे पहले की क्लासेस में आपने numerical काफ़ी लगाए होंगे तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि कंडीशन पर हमको डिपेंड कराना होता है कि कैसी कंडीशन बन रही है तो कैसा हम लोग यूज़ करेंगे। तो अगर कंडीशन बन रही है इसको यूज़ करने की तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं, अगर कंडीशन बन रही है इसको यूज़ करने की तो इसको आप यूज़ करेंगे। मोस्टली इसी की कंडीशन बनती है यूज़ करने की। अब आगे बढ़ते हैं, जैसे अब 1 डिग्री तक की बात हो गई, अब हम लोग बात कर लेते हैं कि जैसे अगर बात होती है 1 मिनट की, अब जैसे 1 मिनट है तो 1 मिनट को हम लोग किससे डिनोट करते हैं, ऐसे, यानी कि अगर 1 मिनट की इसमें बात हो रही होगी तो यहाँ पर क्या रहेगा, एक ऐसे मार्क बना रहेगा, जैसे आप इसको क्या कह सकते हैं, एपोस्ट्रोफी एस कह सकते हैं। तो ये क्या रहता है, यहाँ पर हमको क्या डिनोट करता है, मिनट, क्योंकि क्वेश्चन में आपको ये मिनट लिखा हुआ वहाँ पर नहीं मिलेगा, आपको ऐसे डिग्री बना हुआ मिलेगा, आपको ऐसे मिनट बना हुआ मिलेगा, ठीक है। तो 1 मिनट में कितना होता है, 1 मिनट में आपका होता है two point nine one into ten की पावर माइनस टू रेडियन, टेन की पावर माइनस फोर रेडियन, ठीक है, टेन की पावर माइनस फोर रेडियन। ये क्या हो गया आपका 1 मिनट में हो गया। अब इसके बाद बात करते हैं जैसे 1 मिनट की हो गई तो 60 सेकेंड्स, 1 मिनट में तो 60 सेकेंड्स भी होते हैं। तो जब हम लोग बात करते हैं 60 सेकेंड्स की तो सेकेंड्स में आपके ये 2 बन जाते हैं, ठीक है, सेकेंड्स में आपके ये 2 बन जाते हैं। तो यहाँ पर हम लोग इसको क्या लिखेंगे, सेम चीज़ उसके लिए सेम वैल्यू होती है कि two point nine one into ten की पावर माइनस फोर रेडियन, ठीक है, ये चीज़ हो गई हमारी। अब इसके बाद सेकंड्स की बात हो गई, 1 सेकंड की अब बात कर लेते हैं कि 1 सेकंड में कितना हो रहा है। अब 1 सेकंड की बात अगर हम लोग कर लेते हैं तो 1 सेकंड की वैल्यू बदल जाती है। 1 सेकंड की वैल्यू क्या हो जाती है, four point eight five into ten की पावर माइनस सिक्स रेडियन। ये हो गई आपकी सारे Conversion. इतने ही Conversion आपके यूज़ में आने वाले इस चैप्टर में। जैसे आपका ये डिग्री का सेक्शन हो गया, ये आपका मिनट और सेकंड का सेक्शन हो गया। ये दोनों चीज़ कहाँ पर यूज़ होगी, ये दोनों चीज़ आपकी थीटा में दिखाई जाएगी जब बात की जाएगी थीटा एंगल, यानी कि इतना एंगल फॉर्म कर रहा है, वहाँ पर आपका लिखा रहेगा कि इतना मिनट इतना डिग्री पर ये क्या है आपका दिया हुआ है। तो वहाँ से आप अपने आगे के फॉर्मूले को यूज़ करते हुए, यानी कि theta is equal to B by D को यूज़ करते हुए, या फिर डी इज इक्वल टू जो भी आपका यूज़ करना रहेगा, जो भी उसमें पूछा जाए, चाहे बेस पूछा जाए, बेसिस पूछा जाए, चाहे आपका डिस्टेंस पूछा जाए, चाहे थीटा पूछा जाए, तो इनके हेल्प के थ्रू आप उसको क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट करके रेडियन में ला सकते हैं। तो अब हम लोग बढ़ते हैं कि एग्जाम्पल के थ्रू जो आपके एनसीईआरटी में ही दे रखा है, उस एग्जाम्पल से हम लोग समझते हैं कि किस तरीके से हम लोग इसका Conversion करके वहाँ पर यूज़ कर रहे हैं या फिर Parallax में कैसा numerical आता है, इसको हम लोग जानते हैं। चलिए हम लोग बढ़ते हैं उसके बाद हम लोग अपने एग्जाम्पल की तरफ। तो ये जो एग्जाम्पल है आपके एनसीईआरटी में दे रखा है, 1920 पे आपको मिल जाएगा। मूवी 1920 में नहीं, पेज नंबर 19 या 20 पे आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। क्योंकि क्या हो सकता है कि एडिशन आगे पीछे हो गया, मेरा पुराना एडिशन हो, आपका नया एडिशन हो, तो इस वजह से पेज आगे पीछे हो सकता है, तो पेज नंबर 19 या 20 पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर आप वहाँ से देखना चाहें तो वहाँ से भी देख सकते हैं, पर यहाँ पर मैं आपको उसको डिटेल में अच्छे तरीके से बताऊंगा कैसे निकालना है। तो देखिए क्वेश्चन क्या है आपका, क्वेश्चन सुन लीजिए। The moon is observed from two diametrically opposite points A and B on Earth. The angle theta subtended at the moon by the two direction of observation is 1 degree 54 minute. Give the diameter of the Earth to be about 1.276 into 10 की power 7 meter. Compute the distance of the moon from the earth. तो देख लेते हैं इसमें हमको क्या-क्या चीज़ें गिवन दे रखी हैं। तो सबसे पहले हम लोग उसको नोट डाउन करते हैं, क्योंकि अगर आप, अगर आप हमको पहले से फॉलो कर रहे हैं तो ये चीज़ आप जान गए होंगे कि हम लोग जो सबसे पहले जो गिवन चीज़ है उसको नोट डाउन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमको क्या गिवन है, सबसे पहले हमको बी गिवन हुआ है, ठीक है। ये सही से मार्कर चल नहीं रहा है, इसको हम लोग चेंज कर लेते हैं। तो इसको हम लोग देख लेते हैं कि बी हम लोग को जो गिवन है वो क्या है, वो कितना गिवन है, एक बार फिर से one point one point two seven six into ten की पावर टेन की पावर सेवन मीटर्स, ये हम लोग को गिवन है, ठीक है। अब इसको मैं आपको डायग्राम से भी समझा दूंगा क्या चीज़ कहाँ पर पुट हो रही है, जिससे आपको आसानी से समझ में आ सके। और दूसरी चीज़ हमको थीटा गिवन है, जो कि साफ-साफ इसमें कहा गया, थीटा हम लोग को कितना गिवन है, one degree, one degree and fifty four minute, ठीक है। देख रहे हैं आप क्वेश्चन, अगर आप एनसीईआरटी खोल के देखेंगे तो यहाँ पर एम आई एन यानी कि मिनट का साइन लगा करके नहीं लिखा हुआ, इस तरीके का साइन है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी पड़ेगी, ठीक है, इसको मत भूलिएगा। अब हम लोग इसका क्या कर लेते हैं, डायग्राम बना लेते हैं, फिर आगे देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ की हमको ज़रूरत है और क्या पूछा गया है। तो लेट सपोज ये क्या है, ये हम लोग इस तरीके से बना ले रहे हैं क्योंकि दो पॉइंट है, पॉइंट ए है अर्थ पे, पॉइंट बी है और ये पॉइंट सी है जो कि मून की बात इसमें की जा रही है। और इसमें ये जो थीटा एंगल हम लोग का दे रखा है, कितना दे रखा है, 1 डिग्री और 54 मिनट, ये चीज़ हमको दे रखी है। और ये जो डी डिस्टेंस है यही हम लोग को बताना है, और ये जो बी बेस है, ये बेसिस है या फिर जो भी आप कह-, कहना चाहें, ये हमको गिवन दे रखा है। कितना दे रखा है, ये 1.276 इंटू टेन की पावर सेवन, ये चीज़ हमको दे रखी है, ठीक है। ये मार्कर भी उतना अच्छे से नहीं चल रहा है, पर आई थिंक कि आपको क्लियर दिख रहा होगा, ठीक है। थोड़ा जूम कर दिया जाएगा जिससे आपको क्लियर चीज़ दिख सके। तो अब हम लोगों को क्या चाहिए, फॉर्मूला चाहिए। तो फॉर्मूला हम लोग को पता है वो क्या है हमारा फॉर्मूला कि theta is equal to B by D, B by D, इसको डी बना लेते हैं, क्लियर हो जाए, ये बी बन गया ये भी। तो ये क्या है हमारा फॉर्मूला, ये हम लोग को मालूम है। अब ये मार्कर थोड़ा सही चल रहा है। तो अब हम लोग बात करते हैं कि हमको चाहिए क्या, हमको चाहिए डी। हमसे क्या पूछा गया है, डी निकालना है। तो डी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, डी इज इक्वल टू हमारा हो जाएगा बी बाई थीटा, ठीक है। अब क्या करना है, अब हमको थीटा की तरफ दिखना होगा। थीटा क्या है हमारा, रेडियन में नहीं दे रखा है, रेडियन में नहीं दे रखा है तो उसको हमको रेडियन में क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो ये जो वन डिग्री है, ये वन डिग्री हमारा इक्वल टू है किसके, सिक्सटी मिनट्स के, सिक्सटी मिनट्स के इक्वल है, आप लोग जान रहे हैं, ठीक है। अब इसमें क्या हो जा रहा है, ये सिक्सटी मिनट और प्लस क्या हो जाएगा हमारा फिफ्टी फोर मिनट, दोनों प्लस हो जाएगा तो कितना हमारा हो जाएगा वन हंड्रेड फोर्टीन, सही जवाब वन हंड्रेड फोर्टीन मिनट्स हो गया। अब हम लोग को इसको किसमें कन्वर्ट करना है, रेडियन में कन्वर्ट करना है। तो इसको हम लोग क्या कर लेते हैं कि one hundred fourteen into sixty second से हम लोग क्या कर देते हैं मल्टीप्लाई, और इंटू हम लोग कर देते हैं इसको किससे, four point eight five into ten की पावर माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा कि हम लोग जानते हैं कि वन सेकेंड में कितना होता है, four point eight five into ten की पावर सिक्स होता है। ये क्या हमारा होता है रेडियन में, ठीक है, वन सेकेंड के लिए। तो इसको हम लोग यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ से हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, 144 इंटू सिक्सटी की वैल्यू जब हम लोग इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, 6840, ठीक है, ये हमारी वैल्यू आ गई। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसके बाद ये चीज़ है तो इसको अगर आपको इंटू करना है तो आप लोग क्या करेंगे, सिंपल कर सकते हैं इसको। सिंपल कैसे होगा ये, अब यहाँ की टेन की पावर माइनस सिक्स है तो माइनस सिक्स को हम लोग क्या करते हैं इस तरफ लाते हैं तो कितना हो जाएगा, सिक्स पॉइंट हम लोग इस तरफ आ जाएंगे। तो सिक्स पॉइंट इस तरफ आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा, zero point one two three four five, और फिर इसके बाद ये रहा सिक्स, ये हो गया हमारा, ठीक है, ये वैल्यू आ गई। अब इसको क्या कर लीजिए, आप मल्टीप्लाई कर लीजिए। इसको जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो इसकी वैल्यू जो आएगी वो मैं आपको देख के बता देता हूँ कि इसकी वैल्यू जो हो जाएगी zero point zero three four, zero point zero three three one seven, zero point zero three three one seven four, ये क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी। अब इसके बाद क्या है, अब ये ज़ीरो पॉइंट में तो इसको हम लोग नहीं रख सकते क्योंकि ज़ीरो में तो कोई वैल्यू नहीं होती, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इस तरफ लाएंगे। अब हम लोग को कितना लाना होगा, हम लोग को टू पॉइंट इस तरफ लाना होगा। तो क्या करना होगा हम लोग को, इस तरफ जब दो पॉइंट ले जाना है तो क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू हो जाएगी three point three one seven four भी लिखना चाहें तो फोर भी लिख लीजिए, इंटू टेन की पावर माइनस टू रेडियन। ये हो गया हमारा कन्वर्ट। अब इसके बाद हम लोग को क्या करना है, इसको फॉर्मूले में पुट करना है। तो फॉर्मूला हमारा क्या था, या फिर अगर इसको और और छोटा करना चाहें तो वो भी एक ऑप्शन है कि इसको सिंपली आप क्या लिख लीजिए कि 3.3, अब ये 1 है, अब ये 5 से ग्रेटर है, आप लोग जान रहे हैं, तो इसको हम लोग कह सकते हैं 3.32 इंटू टेन की पावर माइनस टू रेडियन, ये हो गया। तो थोड़ा और शॉर्ट हो गया क्योंकि आगे चल के जो हमको कैलकुलेशन करनी है उसके लिए क्या हो जाएगा, काम आसान हो जाएगा। अब हमारा फॉर्मूला क्या है कि d is equal to क्या हमको निकालना है, d is equal to b by theta. तो यहाँ से हम लोग इसको चेंज कर लेते हैं क्योंकि दोनों चीज़ क्या रहेंगी, अलग अलग। अगर आप उससे क्वेश्चन में दोनों चीज़ पूछा है कि थीटा भी बताइए और डिस्टेंस भी बताइए, तो आपको थीटा भी निकालना होगा, डिस्टेंस भी निकालना होगा, पर मोस्ट ऑफ द केसेस में आपसे एक ही चीज़ पूछी जाती है। तो यहाँ पर हम लोग बी की वैल्यू लिख लेते हैं कि बी की वैल्यू क्या दे रखी है, ये नहीं सही से चल रहा है तो कोई मतलब नहीं है चेंज करने का। तो बी की वैल्यू हमको क्या दे रखी है, बी की वैल्यू दे रखी है, बी की वैल्यू दे रखी है one point seven, one point two seven, one point two seven six into ten की पावर सेवन अपॉन हमारी थीटा की वैल्यू कितनी आई है, ये इस वैल्यू को रख लेते हैं, छोटी है, three point three two into ten की पावर माइनस टू, ठीक है। तो इसमें हम लोग आगे देख लेते हैं कि क्या होगा, ये one point two seven six into ten की पावर क्या हो जाएगा, सेवन माइनस, इसको ब्रैकेट में रखना चाहिए तो ब्रैकेट में रख लीजिए आसानी से समझने के लिए, minus two upon three point three two, ये हो गया। अब ये माइनस टू माइनस टू क्या हो जाएगा, माइनस माइनस क्या होगा, प्लस होगा, और इसकी ग्रेटर किसके साइन है, सेवन वाले की, तो इसको हम लोग रख लेते हैं, मतलब और आसानी से समझने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। ये हो गया one point two seven six into ten की पावर कितना हो जाएगा हमारा, nine upon three point three two. अब थ्री पॉइंट थ्री टू को जब आप इससे डिवाइड करेंगे तो ये देख, इसको ध्यान रखिएगा कि टू, पॉइंट टू डिजिट पर लगा हुआ है, इसमें पॉइंट थ्री डिजिट पर लगा हुआ है, तो इसकी वैल्यू आपकी क्या हो जाएगी, zero point three eight four into ten की पावर नाइन, ठीक है। अब इसमें भी यही सेम केस हमारा बन रहा है कि ज़ीरो के बाद पॉइंट आ रहा है, तो यानी कि हमको थोड़ा इससे पहले चाहिए होगा। तो इससे पहले लाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, इससे पहले थ्री पॉइंट कर लेते हैं कि three point eight four into ten की पावर क्या हो जाएगा हमारी, एट मीटर। अब यहाँ पर देखिए क्या आ गया मीटर में, क्यों, क्योंकि हमको क्या चाहिए था, डिस्टेंस चाहिए था। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा कि जब हम लोग को चाहिए होगा कि हमको थीटा बताना है यानी कि पैरेलैक्स एंगल बताना है, तो हम लोग को किस में लेकर आना होगा, रेडियन में लेकर के आना होगा। अच्छा ठीक है, ये चीज़ हो गई। अच्छा यहाँ पर देखिए ये 144 क्या है, मिनट है। इस चीज़ को याद रखिएगा कि मिनट में देखिए, जैसे मुझसे यहाँ पर मिस्टेक हो गई कि मिनट के लिए क्या रहेगा, यहाँ पर सिर्फ एक रहेगा और सेकंड के लिए क्या रहेगा, दो रहेगा, ठीक है। इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा, सेकंड के लिए हमको दो यूज़ करना है, मिनट के लिए एक यूज़ करना है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये हो गया हमारा, तो इसमें दो चीज़ें आपकी कवर हो गई। सबसे पहले कि आपका कवर हो गया कि थीटा क्या है, और फिर इसके बाद आपका कवर हो गया कि डिस्टेंस क्या है, ठीक है। अब इसके बाद एक क्वेश्चन और है जिसको मैं आपको देता हूँ, जिसको आपको सॉल्व करना है, ठीक है। पूरी ईमानदारी से आप इसको सॉल्व करिएगा और फिर उसके बाद आप इसका आंसर हमको बताइएगा कमेंट करके, क्योंकि जाहिर सी बात है कि आपके एनसीईआरटी में दे रखा है, पर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको सॉल्व करना आ जाएगा कैसे आपको सॉल्व करना है सारे न्यूमेरिकल्स को, क्योंकि काफ़ी मेन रहेगा। एग्जाम में आपको बड़े-बड़े न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करना रहेगा तो आपको दिक्कत होगी। अभी से आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। चैप्टर खत्म होने के बाद भी जो अच्छे न्यूमेरिकल्स हैं या फिर जो इसके एक्सरसाइज के जो न्यूमेरिकल्स हैं मैं आपको सॉल्व करके बताऊंगा। तो क्वेश्चन सुन लीजिए जो आपको करना है। क्वेश्चन क्या है कि the sun angular diameter, the sun's angular diameter is measured to be 920 seconds. The diameter D of the sun from the earth is one point four, one point four nine six into ten की power 11 metre. What is the diameter of the sun? देखिए डायमीटर की बात की गई है तो यहाँ पर जो फॉर्मूला था एंगुलर डायमीटर का वो मैंने आपको दे रखा है। यहाँ पर एंगुलर डायमीटर का फॉर्मूला अप्लाई होगा। अगर आप समझना चाहते हैं तो ही आप अपनी एनसीईआरटी में इस क्वेश्चन को देखिएगा, नहीं तो मैंने आपको ये बता दिया है, इसको आप अपने से सॉल्व करिएगा और फिर इसके बाद बताइएगा। अगर इस पूरे वीडियो में अगर आपको कहीं भी किसी भी पॉइंट पे कोई भी चीज़ ना समझ में आई हो या फिर कुछ चीज़ें आपको पूछना हो, कोई भी डाउट हुआ हो, तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। कमेंट सेक्शन हमेशा खुला हुआ है आपके क्वेश्चंस के लिए, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई दूंगा। हो सकता है थोड़ा बहुत देर हो जाए पर आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। आगे आने वाली वीडियोस के लिए आप लोग बने रहिएगा। इस वीडियो को कोई भी पार्ट पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। Thank you.